तो आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज के इस वीडियो में class 12 physics के अध्याय एक से अध्याय चौदह तक के सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम लोग लेसन वाइज देखेंगे। लेसन वन से लेसन नंबर फोर्टीन तक जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में बन सकते हैं, आज के इस वीडियो में कंप्लीट देखेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है, ये वीडियो आपको तीस मार्क्स दिला सकता है और इसका जितने भी स्टूडेंट Top 100 में जुड़े उन्हें तो फ्री मिल जाएगा, लेकिन जो भी स्टूडेंट इस पीडीएफ को फ्री में पाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिलेगा। उस टेलीग्राम ग्रुप में आज रात आठ बजे पीडीएफ में अपडेट कर दूंगा। इसमें ऑलरेडी साढ़े चार हज़ार स्टूडेंट तक लगभग ऐड हो चुके हैं, तो अगर अभी तक आप इसमें नहीं ऐड हुए तो जरूर ऐड हो जाना। इसमें आप जैसे ही कोई क्लास लाइव जाता है तुरंत नोटिफिकेशन उसके ग्रुप में ऐड हो जाता है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो को एक सेकंड के लिए भी आप स्किप मत करना। एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट अनअकैडमी की तरफ से, अनअकैडमी आपके लिए लेकर आए अनअकैडमी कॉम्बैट। अगर आप नीट की प्रिपरेशन कर रहे हो तो इसमें आपको बेस्ट क्वेश्चन मिलेंगे बाय बेस्ट एजुकेटर और चैलेंजिंग क्वेश्चन जो 2021 नीट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसकी मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है, यहाँ पर आप अपने फ्रेंड के साथ रैंकिंग भी देख सकते हो कि आप किस रैंक पर उनके साथ कंप्लीट कर रहे हो, और टेस्ट होने के बाद उसका डिटेल वीडियो सॉल्यूशन मिलेगा by top educator of Unacademy, और अपना स्कोर, लीडर बोर्ड, रैंकिंग, साथ में इसमें आप अवार्ड भी जीत सकते हो। यहाँ पर आप रैंक वन से रैंक फिफ्टी के बीच में आओगे तो आपको अवार्ड मिलेगा। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, इसकी टाइमिंग आप देख लो, तेरह दिसंबर को होगा, टाइम ग्यारह बजे। यहाँ पर फॉर क्लास 11, 12 एंड 13 इसमें आप इनरोल कर सकते हो। यहाँ पर 60 मिनट में आपसे 28 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ये आपका Syllabus है जो टेस्ट में इस बार आएगा, ठीक है। तो जितने भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ, उस लिंक से जाकर आप डायरेक्ट इस टेस्ट में बिल्कुल फ्री में इनरोल कर सकते हो, ठीक है।
इस वीडियो का टारगेट है 500 लाइक, तो स्टूडेंट आज के इस वीडियो को आपको 500 लाइक तक पहुंचाना है। ओके स्टूडेंट, तो चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। चैप्टर नंबर वन से हम स्टार्ट कर रहे हैं। चैप्टर नंबर वन का पहला क्वेश्चन है स्टूडेंट आपका, कूलाम का वैद्युत बल संबंधी नियम लिखिए। तो कूलाम का वैद्युत बल संबंधी आपको नियम लिखना है, यानी कि एफ इजकल टू क्या होता है, one by four pi epsilon naught Q one Q two बटे आर स्क्वायर, ठीक है। इसको आपको क्या करना है, प्रूफ करना है। ओके स्टूडेंट, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किसी वैद्युत द्विध्रुव के कारण अक्षीय व निरक्षीय स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है। तो अगर अक्षीय स्थिति में आपको वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालने के लिए कहा जाए तो ई इजकल टू क्या होता है, one upon four pi epsilon naught P F two P upon R cube, ठीक है। यही अगर निरक्षीय स्थिति की बात कर दी जाए तो टू पी की जगह कितना आ जाता है स्टूडेंट, पी। ओके क्लियर है। तो इसको आपको क्या करना है, डिराइव करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण से आप क्या समझते हैं, एक समान वैद्युत क्षेत्र में द्विध्रुव को घुमाने में किया गया कार्य ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले आपको वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण यानी पी बराबर टू क्यू एल इसको बताना है, ठीक है, इसको बताना है। उसके बाद इसके आधार पर किसी भी वैद्युत द्विध्रुव को अगर एक समान चुंबकीय क्षेत्र, सॉरी एक समान वैद्युत क्षेत्र में अगर हम रखते हैं तो उसको घुमाने में किया गया कार्य हमको निकालना है क्या, डब्लू निकालना है, ठीक है, जो कि होता है P E minus P E sine theta. Okay student, next question है, स्थिर वैद्युत में गॉस की परिमेय क्या है। तो यहाँ पे आपको गॉस की परिमेय का स्टेटमेंट लिखना, सबसे पहले तो कथन लिखना है, ठीक है। कथन क्या होता है कि वो किसी भी बंद पृष्ठ से संबंधित, किसी भी बंद पृष्ठ से संबंधित गुजरने वाला कुल वैद्युत फ्लक्स फाई ई का मान उस पृष्ठ से संबंध कुल आवेश का वन अपान एप्सिलॉन not गुना होता है, ये आपका स्टेटमेंट है। उसके बाद इसको आपको क्या करना है, प्रूफ करना है, ठीक है। कोई भी बंद पृष्ठ आपको लेना है और उसको ये प्रूफ करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गॉस के नियम का अनुप्रयोग लिखिए। तो गॉस के नियम के आपको बेसिकली दो अनुप्रयोग लिखने हैं। एक कोई सीधा चालक तार है, इस इसके कारण आर दूरी पर स्थित किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है, और दूसरा जो है कोई समतल अनंत विस्तार की कोई समतल चादर है, ठीक है, उसके कारण आपको वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है। तो ये दो अनुप्रयोग आपको अच्छे से तैयार करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि चैप्टर नंबर टू का है। वैद्युत विभव की परिभाषा लिखिए। वैद्युत आवेश के कारण किसी बिंदु पर वैद्युत विभव का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो सबसे पहले आपको वैद्युत विभव की जो है स्टूडेंट परिभाषा लिखनी है, और वैद्युत विभव की परिभाषा के बाद आपको लिखना है वैद्युत आवेश के कारण किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र का, ठीक है, वैद्युत विभव का मान यानी V equal to calculate करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता के लिए व्यंजक प्राप्त कीजिए, इसकी धारिता कैसे बढ़ाई जा सकती है। तो स्टूडेंट समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता सी इक्वल टू कितनी होती है, फार्मूला यहाँ लिख देता हूँ, सी इक्वल टू होता है K epsilon naught A by D. अगर हमें सी का मान बढ़ाना है तो ए का मान बढ़ा सकते हैं, पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन है इसके बीच जो माध्यम है उसका परावैद्युतक यानी अगर के का मान बढ़ा दे तब भी धारिता हमारी बढ़ जाएगी। और तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है प्लेटों के बीच की जो ये दूरी डी है इसका मान अगर कम कर दें तो सी का मान ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो ये तीन चीज़ें कर कर हम क्या कर सकते हैं, इसकी धारिता के मान को क्या कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। ओके स्टूडेंट, तो यहाँ तक सबको क्लियर हो गई बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, सिद्ध कीजिए कि आवेशित संधारित्र की स्थितिज ऊर्जा U equal to half C V square होती है। तो आवेशित संधारित्र की ऊर्जा U equal to proof करना हमें हाफ सी वी स्क्वायर, ठीक है, ये चीज़ हमको क्या करना है, प्रूफ करना। ओके स्टूडेंट, क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। विभव प्रवणता से आप क्या समझते हैं? विभव प्रवणता और वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता में आपको एक संबंध बताया गया होगा, ठीक है, तो उसको यहाँ पे आपको <coughs> लिखना है, minus E equal to minus D, sorry E equal to E equal to minus D B by R, ठीक है, यही जो है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता में संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगले चैप्टर का है विद्युत धारा, यानी कि चैप्टर नंबर थर्ड का है। अनुगमन वेग के आधार पर ओम के नियम को सिद्ध कीजिए। तो अनुगमन वेग के आधार पर आपके कहा तो सबसे पहले आप प्रूफ करेंगे अनुगमन वेग तथा धारा में संबंध, ठीक है, आई बराबर N E A V D, ये आया कैसे, सबसे पहले आप इसको प्रूफ करेंगे। इसको प्रूफ करने के बाद आप ओम के नियम को क्या करेंगे, प्रूफ करेंगे, ठीक है, पहले इसको प्रूफ करेंगे, उसके बाद आप ओम के नियम को प्रूफ करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विभवमापी से आप क्या समझते हैं, विस्तृत वर्णन कीजिए। तो विभवमापी से आप क्या समझते हैं, इसका भी आपको एक्सप्लेनेशन देना है। विभवमापी कार्य किस तरीके से करता है, इसका सिद्धांत क्या है, ठीक है, सारी चीज़ें आपको लिखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किरचॉफ का नियम लिखिए। तो किरचॉफ के कितने नियम है, किरचॉफ के बेसिकली दो नियम है, ठीक है, एक बंद, ठीक है, एक कह सकते जिसे हम लोग कहते हैं संधि का नियम, संधि का नियम, दूसरा जो है लूप का नियम या बंद पास का नियम, ठीक है, बंद पास का नियम। तो दो नियम है, इस दोनों नियम को आपको लिखना है। व्हीटस्टोन सेतु से आप क्या समझते हैं, यानी कि P upon Q equal to R by S, जो फार्मूला व्हीटस्टोन सेतु का, इसको आपको डिराइव करना है। व्हीटस्टोन सेतु का आपको सिद्धांत लिखना है, ठीक है, प्रिंसिपल। उसके बाद इसको आपकी वर्किंग लिखनी है, फिगर बनाना और ये Derivation आपको निकालना है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, किसी धारावाही चालक के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र के संबंध में बायोसेवर्ट के नियम का उल्लेख कीजिए। तो हम ये धारावाही चालक के <coughs> कारण, ठीक है, उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता जो निकालनी है वो बायोसेवर्ट के नियम के अकॉर्डिंग आपको निकालनी है। दूसरा क्वेश्चन है, एम्पियर के परिपथीय नियम का उपयोग करके अनंत लंबाई के सीधे धारावाही तार के निकट किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो ये एम्पियर के परिपथीय नियम का अनुप्रयोग है, इसको भी आपको क्या करना है, सॉल्व करना है। सबसे पहले आप बताएंगे एम्पियर का परिपथीय नियम क्या होता है, उसके बाद इसको आप प्रूफ करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो समांतर धारावाही चालकों के बीच लगने वाला बल ज्ञात कीजिए। तो दो समांतर धारावाही चालकों के बीच कितना बल लगता है, उस फार्मूले को आपको क्या करना है, डिराइव करना है। आगे बढ़ते हैं अगले चैप्टर की तरफ। चैप्टर नंबर फाइव के दो क्वेश्चन आपको काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला है चुंबकशीलता, ठीक है, चुंबकशीलता, चुंबकीय प्रवृत्ति तथा आपेक्षिक चुंबकशीलता से क्या तात्पर्य है, तो इससे क्या तात्पर्य है, इसकी डेफिनेशन आपको लिखनी है। और इस ये सारी चीज़ें ताप पर किस तरीके से निर्भर करती हैं, अगर आप ताप पर निर्भरता भी लिख देते हैं तो बहुत अच्छी बात होगी स्टूडेंट, ठीक है। <coughs> चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दिक्पात कोण, नमन कोण तथा पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के क्षैतिज घटक की व्याख्या कीजिए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन कई बार आपको हम बता चुके हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले चैप्टर की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बहुत इंपॉर्टेंट है, चैप्टर नंबर सिक्स की तरफ। चैप्टर नंबर सिक्स का सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेंज का नियम लिखिए। क्या यह ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत का उल्लंघन करता है? तो हमें इसकी भी स्पष्टीकरण यहाँ पर देना है। ओके स्टूडेंट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैद्युत चुंबकीय प्रेरण से आप क्या समझते हैं?
तो यहाँ पे वैद्युत चुंबकीय प्रेरण से आप क्या समझते हैं, इसका मतलब है कि इसको आपको काफ़ी डिटेल में लिखना है। वैद्युत चुंबकीय प्रेरण दो प्रकार के होते हैं, पहला स्वप्रेरण, ठीक है, स्वप्रेरण, और दूसरा जो है आपका होता है अन्योन प्रेरण, अन्योन प्रेरण। तो दोनों के बारे में आपको डिटेल में लिखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉरेंज बल के आधार पर वैद्युत चुंबकीय प्रेरण की व्याख्या कीजिए। तो लॉरेंज बल के आधार पर वैद्युत चुंबकीय प्रेरण की आपको व्याख्या करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एलसीआर संयोजन के लिए श्रेणी क्रम अनुनादी परिपथ बनाइए। इस परिपथ के लिए अनुनादी आवृत्ति का सूत्र प्राप्त कीजिए, यानी एफ is equal to जो फार्मूला होता है उसको आपको क्या करना है, डिराइव करना, वन अपान टू पाई, ठीक है, अंडर रूट <coughs> समथिंग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर के सिद्धांत एवं कार्यों का विस्तृत वर्णन कीजिए। ट्रांसफार्मर का सिद्धांत लिखना कि ट्रांसफार्मर आपका किस सिद्धांत पर कार्य करता है और इसका आपको फार्मूला भी डिराइव करना। ट्रांसफार्मर का क्या फार्मूला था, B S upon B P equal to N S upon N P, ठीक है, ये फार्मूला होता है, इसको आपको डिराइव करना। चोक कुंडली का कार्य सिद्धांत समझाइए। चोक कुंडली का कार्य सिद्धांत भी आपको लिखना है और इसमें वाटहीन धारा एक सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। चोक कुंडली में वाटहीन धारा क्या है, ठीक है, तो चोक कुंडली जब आप लिखेंगे तो वहीं पे वाटहीन धारा भी आपको मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैद्युत चुंबकीय तरंगों में, ठीक है, विस्थापन धारा से आप क्या समझते हैं? तो विस्थापन धारा जिसे आप मैक्सवेल का समीकरण कहते हैं, प्रथम समीकरण है, ठीक है, इसे आपको डिराइव करना है। मैक्सवेल के विद्युत चुंबकीय तरंग के सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। मैक्सवेल का जो विद्युत चुंबकीय तरंग सिद्धांत है इसका एक्सप्लेनेशन करना है। नेक्स्ट है वैद्युत चुंबकीय तरंगों के उपयोग लिखिए। तो वैद्युत चुंबकीय तरंगें हमारी <coughs> कितने प्रकार की होती, कौन कौन सी है, उनके क्या उपयोग हैं, उसको आपको लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चैप्टर नंबर नाइन का किरण प्रकाश की, प्रकाश के अपवर्तन से आप क्या समझते हैं? पूर्ण पहला क्वेश्चन है, ठीक है, प्रकाश के अपवर्तन से आप क्या समझते हैं, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, सबको पता होगा। नेक्स्ट है पूर्ण आंतरिक परावर्तन से आप क्या समझते हैं? तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या है, <coughs> ठीक है, इसके लिए आप क्या समझते हैं? तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए क्रांतिक कोण के बारे में जानना ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। क्रांतिक कोण के बारे में जब तक आप नहीं जानेंगे पूर्ण आंतरिक परावर्तन नहीं समझ पाएंगे। ओके स्टूडेंट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी कांच या लेंस को कांच की अपेक्षा किसी अधिक अपवर्तनांक वाले द्रव में डुबाया जाता है तो इसकी फोकस दूरी और प्रकृति कैसे परिवर्तित होती है, यानी क्या फ़र्क पड़ता है, क्या प्रभाव होता है, बदलती है, या <clears throat> अगर हम उत्तल लेंस को डुबो रहे हैं तो वो कौन सा लेंस बनेगा, ये सारी चीज़ें आपको लिखनी है, ठीक है। और ये सारी चीज़ें जो है फोकस दूरी के अकॉर्डिंग ही डिपेंड करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रिज्म का अपवर्तनांक ज्ञात कीजिए। तो प्रिज्म का अपवर्तनांक एन बराबर आपको फार्मूला निकालना है। एन इक्वल टू क्या फार्मूला होता है, sine A plus delta M by two upon sine A by two, ठीक है, ये आपका फार्मूला होता है, इसको आपको डिराइव करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यतिकरण से आप क्या समझते हैं, इसके लिए आवश्यक शर्तें लिखिए। तो व्यतिकरण के लिए कौन कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो सारी चीज़ें आपको लिखनी है और व्यतिकरण की परिभाषा भी लिखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तरंगाग्र किसे कहते हैं, हाइगेंस की द्वितीय तरंगिकाओं का सिद्धांत लिखिए। तो हाइगेंस के द्वितीय तरंगिकाओं का सिद्धांत हमको यहाँ पे एक्सप्लेन करना है और तरंगाग्र किसे कहते हैं। तरंगाग्र वो <clears throat> तरंगाग्र क्या, सभी तरंगे, तरंगाग्र क्या है, एक ऐसे स्पर्श करते हुए सम तरंगों को अगर स्पर्श करते हुए हम एक ऐसा पृष्ठ खींचे जिसमें स्थित सभी कण कंपन की समान कला में होते हैं, वो तरंगाग्र कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, हाइगेंस के द्वितीयक तरंगिकाओं के सिद्धांत के आधार पर प्रकाश के अपवर्तन की तथा परावर्तन की व्याख्या कीजिए। ठीक है, इसको तो हमने आपको बोर्ड पर बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करवाया था, तो आप लोग जो है इसको अच्छे से तैयार रखिए। एंग के द्विक स्लिट <coughs> प्रयोग में दीप्त अथवा अदीप्त फ्रिंजों की चौड़ाई लिखिए। डब्लू बराबर जो फार्मूला होता है उसको आपको क्या करना, प्रूफ करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पतली झिर्री के द्वारा विवर्तन के कारण प्राप्त विवर्तन के प्रारूप की हमें क्या करनी है, व्याख्या करनी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके विकिरण तथा द्रव्य की द्वितीय प्रकृति का। प्रकाश वैद्युत प्रभाव के नियम लिखिए। प्रकाश वैद्युत प्रभाव है क्या, इसको आपको लिखना है और उस प्रकाश वैद्युत के लिए कौन कौन से नियम है या कौन कौन से रूल है उसको भी आपको क्या करना है, एक्सप्लेन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्यफलन तथा देहली आवृत्ति से आप क्या समझते हैं। तो कार्यफलन क्या है, किसी भी धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉनों को उत्सर्जित करने के लिए जो न्यूनतम ऊर्जा की जरूरत होती है उसे हम कार्यफलन कहते हैं, और न्यूनतम आवृत्ति क्या कहलाती है, देहली आवृत्ति कहलाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन संबंधी आइंस्टीन का समीकरण, इसको आपको डिराइव करना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोजन परमाणु का बोर मॉडल स्पष्ट कीजिए। तो हाइड्रोजन परमाणु का बोर मॉडल क्या है, इसको आपको क्या करना है, एक्सप्लेन करना। ओके स्टूडेंट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल की व्याख्या कीजिए एवं इनकी कमी। अब रदरफोर्ड ने अपने पर क्या परमाणु मॉडल दिया था उसको आपको लिखना है, उनकी क्या क्या कमियां थीं, यानी उनकी रदरफोर्ड का जो परमाणु मॉडल था वो किन किन चीज़ों का एक्सप्लेनेशन करने में जो है <coughs> फेल हो गया था या एक्सप्लेनेशन नहीं कर पाया था, तो उसको आप पूर, आपको पूरा डिटेल में यहाँ पे लिखना है। ओके स्टूडेंट, अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में प्राप्त सभी श्रेणियों के तरंग दैर्ध्य का सूत्र प्रकृति। अब हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में आपके लाइमन, बामन, ठीक है, लाइमन, बामन, पाश्चन, ब्रैकेट, फुंड, ये पांच श्रेणियां आपको मिलती हैं। तो सभी के बारे में आपको क्या करना है, एक्सप्लेन करना, सभी के बारे में लिखना और सभी के जो तरंग दैर्ध्य निकालने के यानी लैम्डा इजकल टू जो फार्मूला होता है उसको भी हमें क्या करना है, लिखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नाभिकीय बल किसे कहते हैं? तो नाभिकीय बल क्या है, ठीक है, और एक क्वेश्चन यहाँ पे और आप जोड़ लीजिए, बंधन ऊर्जा, ठीक है, बंधन ऊर्जा, ये भी आपका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछा जाता है। ओके स्टूडेंट, दूसरा क्वेश्चन है, द्रव्यमान क्षति से आप क्या समझते हैं? ठीक है, द्रव्यमान क्षति भी अगर आप निकाल रहे हैं तो उसमें भी आपको बंधन ऊर्जा की जरूरत पड़ेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाभिकीय संलयन के आधार पर सौर ऊर्जा के स्रोतों की व्याख्या आवश्यक समीकरणों के आधार पर दीजिए। ये जब हम चैप्टर नंबर थर्टीन यानी कि नाभिक का जब हम इस चैप्टर को हमने पढ़ाया था, एक ही फाइनल शॉट में हमने पढ़ाया था इस चैप्टर को, वहाँ पे जितने भी समीकरण थे हमने सबको एक्सप्लेन किया था। एक कार्बन साइकिल आपका था, दूसरा जो है आपका फोटान फोटान साइकिल था। तो दोनों में जो आवश्यक समीकरण है, जो रिएक्शन हो रहा है उसको भी लिखना आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है लास्ट चैप्टर का, ऊर्जा बैंड के आधार पर चालक अचालक एवं अर्धचालकों में अंतर स्पष्ट कीजिए। ठीक है, ये तो आपको ऊर्जा बैंड के आधार पर करना। दूसरी क्वेश्चन है कि एलईडी क्या है, परिपथ बना के वी आई अभिलक्षणिक को प्रदर्शित कीजिए। वी आई यानी कि वोल्टेज और धारा के बीच में क्या ग्राफ बनता है, एक तरफ आप वोल्टेज लेंगे, दूसरी तरफ करंट लेंगे और इसके बीच में क्या ग्राफ बनता है उसको भी आपको प्लॉट करना, उसको भी आपको बनाना है। हालांकि ये चैप्टर अभी आपको पढ़ाया नहीं गया, ये चैप्टर भी आपको बहुत जल्द जो है कवर करा दिया जाएगा, बहुत जल्द जो है ये चैप्टर भी आपको पढ़ा दिया जाएगा। ओके स्टूडेंट, <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। पीएन संधि डायोड का प्रयोग करते हुए पूर्ण तरंग दिष्टकारी एवं अर्ध तरंग दिष्टकारी के कार्यविधि को समझाइए। अब पीएन संधि डायोड के आधार पर, ठीक है, पूर्ण तरंगकारी और अर्ध तरंग, जो आप लोग घरों में देखते हैं इन्वर्टर, ठीक है, इन्वर्टर जो आप लोग देख रहे हैं वो पूर्ण तरंग दिष्टकारी पर कार्य करता है। किस पर कार्य करता है? पूर्ण तरंग दिष्टकारी पर। और जो आपके मार्केट में छोटे-छोटे इलेक्ट्रीशियन होते हैं जिनको बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं होता, लेकिन ये लोग जो चार्जर वगैरह बनाते हैं, ये लोग जो है अर्ध तरंग कारी दिष्ट मतलब अर्ध तरंग दिष्टकारी जो है चार्जर वगैरह बनाते हैं। इसमें क्या होता है कि जैसे मान लीजिए कोई भी बारह वोल्ट की बैटरी है, अगर बारह वोल्ट या किसी भी वोल्टेज की बैटरी है, उसको अगर आप इलेक्ट्रिक करंट से चार्ज कर रहे हैं तो आपके जो मार्केट में ये जो छोटे-छोटे इलेक्ट्रीशियन है ये लोग इसी का ज़्यादा प्रयोग करते हैं। इनसे पूछ लो कि ये किस कौन सा चार्ज चार्जर है, <coughs> पूर्ण तरंग दिष्टकारी है या अर्ध तरंग दिष्टकारी है, तो इसके बारे में ये उनको कोई नॉलेज नहीं होता, कुछ नहीं बता पाएंगे। ठीक है, ऐसा ऐसा लगेगा जैसे लगे, अरे ये आपने क्या पूछ लिया भाई, <coughs> ऐसा जो है रिएक्शन मिलेगा। ठीक है, और पूर्ण तरंग दिष्टकारी पूर्ण तरंग दिष्टकारी चार्जर जो है बनाना सबके बस की बात नहीं है। इस, इसकी पूरी आपको सर्किट पढ़नी पड़ेगी, तब आप इसको अच्छे से बना पाएंगे। अदरवाइज ये तो बहुत ही सिंपल है, इसमें कुछ नहीं है, बस आप एक दो डायोड ले लीजिए और एक संधारित्र ले लीजिए। ठीक है, दो डायोड और एक कैपेसिटर लेके आप आसानी से पूर्ण तरंग अर्ध तरंग दिष्टकारी चार्जर आप आसानी से बना सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, फर्क सिर्फ इतना है कि जो आपका पूर्ण तरंग दीर्घकारी चार्जर है, ठीक है, और अर्ध तरंग, ये डिस्चार्ज जल्दी हो जाएगा। कौन? अर्ध तरंग वाला डिस्चार्ज जल्दी हो जाएगा और ये डिस्चार्ज थोड़ा लेट में होगा। ये चार्ज जल्दी होगा और डिस्चार्ज लेट में होगा, लेकिन ये चार्ज भी लेट से होगा और डिस्चार्ज सबसे पहले हो जाएगा, ठीक है, ये दोनों में अंतर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सौर सेल की कार्यप्रणाली समझाइए, उसके उपयोग लिखिए, ठीक है। सौर सेल की आपको कार्य कार्यप्रणाली भी समझानी है और उसके यूजेज लिखने हैं, उसका उपयोग कहाँ कहाँ पर होता है, ये सारी चीज़ें आपको करनी है। तो इस तरीके से चैप्टर नंबर वन से लेकर चैप्टर नंबर फोर्टीन तक जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे स्टूडेंट, हमने सभी को आपके सामने डिस्कस किया। इसके लिए आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, जितने भी बच्चे वीडियो को देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए। हमारे आज के वीडियो का टारगेट है 500 लाइक, <coughs> ठीक है, जिसे आप लोगों को पूरा करना है। 500 लाइक आप लोग इसको कंप्लीट कर दीजिए। ओके स्टूडेंट, तो आई होप आपको वीडियो बहुत पसंद आया हो। अगर कोई डाउट हो आपको या आपके मन में कोई डाउट हो तो आप उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Okay student.